सभी करने के लिए हम यहाँ पे हैं, concept बताने के लिए हम यहाँ पे हैं, सीफ और सीफ आपको देखना है और comment करना है Hello Friends, आप सबका स्वागत है यारे Physics Classes में आज हम लोग बात करने जा रहे हैं Objective Practice State का Class, 2L का Objective Practice State हम लोग करने वाले हैं और यह जो आज topic बताने जा रहे हैं, वो elactic potential का होगा Elactic potential से related, जितने भी Objective अभी तक के question bank में पूछा हुआ, वो सारे question बताएंगे और कुछ ऐसे भी question बताएंगे, जो आपके exam में पूछने वाला है तो चलिए इस वीडियो को बीना skip किये, टोटल question को concept आप समझेए, चाहे वो ICC vote हो, चाहे वो CBC के exam वाले बच्चे हो, चाहे वो Bihar vote के exam वाले बच्चे हो सभी बच्चे इस वीडियो को देखिए, बीना skip किये, और concept जाने की किस question का answer क्या होगा तो चलिए start करते हैं, और start करने से पहले एक बात जडूर कहेंगे, कि जो बच्चे नए हैं, इस channel को subscribe ज़लूर करिएगा और अभी तक like नहीं किये, तो इस like और share ज़लूर कर दिए, क्योंकि आपका like और share ही हमारे manovol को बढ़ाता है और अधिक साधिक हम courses करते हैं, हमारे बच्चे जो online बैठे हुए घर पे पढ़ रहे हैं, उनको हम ज़्यादा मेनत करवाएं, ज़्यादा question का practice set करवाएं ये कभी तभी संबह होगा, जब हमारे वीडियो को अधिक साधिक like और share करते हैं ये स्टार्ट करते हैं सबसे first question, what is the formula of electric potential बावव क्या होगा, क्या होगा, W by Q होता है, electric potential को V से denote करते हैं, V is equal to W by Q, means work done per unit discharge is called electric potential and electric potential V is equal to W by Q, so is right answer, यदि आपको भी मालूम होता है, तो comment करके ज़रूर जवाब दीजिएगा कि कौन सा question का answer क्या होगा, कौन सा option होगा, चलिए एक्स question की बाद करते हैं, name the quantity of electric potential, क्या होगा बाववू, a scalar quantity होगा, electric potential हो, जो है, वो a scalar quantity होगा, क्यों a scalar quantity होगा, क्योंकि जो work होता है, work भी एक scalar quantity होता है, a charge भी a scalar quantity होता है, so a scalar by a scalar is a scalar, तो इसी लिए हम कहेंगे, electric potential जो होता है, वो a scalar quantity होता है, याद रखेगा, जो बच्चे देख रहे हैं, आज हम लोग total 40 objective question का practice rate करेंगे, और एक एक question को आप comment करके जड़ू बताईगे, कौन सा question का answer क्या होगा, चलिए, third question की बात करते हैं, what is it, unit of electric potential बाबू, क्या होगा, volt होगा, माल लेते, suppose अगर volt न दिया रहे है, option में, तो क्या आप जवाब दीजिएगा, joule per column, याद रखेए, कभी-कभी option में, वोल्ट नहीं दिया रहता, बच्चा रटा मार करके जाता है, कि वोल्ट होता है, वोल्ट होता है, बट अगर ना हो, तो फिर दिकात वजाएगा, तो याद रखेए, जूल per column करेंगे, या फिर वोल्ट होता है, याद रखेए, रटा नहीं मारना है, next question की बात करते हैं, question number 4, question number 4 की बात करते हैं, बाबू, आप देखिए, स्क्रीन पर है, what is the dimensional formula of electric potential, क्या होगा, d होगा, देखिए, हम लोग electric potential का जो dimensional formula होता है, उसको हम दोग चेक कर लेते हैं, कि really में d option सही है, कि नहीं देखिए, b equal to होता है, w by q होता है, w का होता है, ml square, t का power minus 2, और by q का होता है, a t, और ये, जब हम इसको solve करते हैं, ml square, t का power minus 3, a का power minus 1, तो देखते हैं, ml square, t का power minus 3, a inverse means d is the right answer, तो देखिए, कभी भी objective को हम लोग बनाते हैं, ना, इस तरह से बनाते हैं, तभी हम उसको करते हैं, रटा मारना नहीं है, बहुत सारे बच्चे रटा मार लेते हैं, ठीक है, याद है तो बहुत बढ़िया, नहीं तो कभी-कभी इस तरह से confusion दे देता है, तो confusion नहीं करना है तुरांतों से solve करके बना लीजिए, next question की बात करते हैं, what is the value of electric potential at infinity, याद रखेगा, infinity पे जो होता है, electric potential का value होता है, वो 0, कुछ बच्चे आपके लिए बिडियो बनाते हैं, सिफ और सिफ हिंदी में, तो आप वो वीडियो जडूर देखिए, ये सिफ सिबसी वाले बच्चों के लिए, बिहार बोर्ड की जो बच्चे English medium हैं, उनके लिए, जो ICAC exam के लिए हैं, उनके लिए हैं, तो याद रखेगा, आप हिंदी medium के हैं, तो जडूरी नहीं कि हम हिंदी के लिए special, वो आप दूसरे वीडियो में जाएगा, प्लेलिस्ट में चले जिएगा, बहुत सारे वीडियो मिलेंगे, लॉंग और सौर्ट कोशन सब बता हैं, अब्जेक्टी भी बता हैं, तो आपको जो चाहिए, वो आपको प्लेलिस्ट में जा करके, आप सर्च क सब्सक्राइब करेंगे, वो वोल्ट होता है, या फिर उसको हम कहेंगे, जूल पर कुलाम होता है, उमीद करते हैं कि आपको ये वीडियो पसंद आ रहा होगा, तो अधिक सदिक सेर जलूर करिएगा, और नए भीवर हैं, तो जलूर इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजए क्योंकि बहुत कुछ मिलने वाले हैं, आपको याम के परपस से, नेक्स कोशन की बात करते हैं, वाटी दा यूनिट और पोटेंशिल डिफरेंस, बताइए, क्या होगा बबबू, वोल्ट, या रखेगा, इलाक्टिक पोटेंशिल हो, या पोटेंशिल डिफरेंस हो, उसका सेम यूनिट होता है, सेम फर्मूला होता है, सेम क्वांटिटी होता है, याद रखेगा, सेम डैमेशन फर्मूला भी होता है, अब नेक्स कोशन की बात करते हैं, कोशन नमबर एट, एट कोशन आप देखिए, और बताई, कमेंट करिए, बीना कमेंट किए, प्रैक्टिस ब बारे में छो दीजे कि हम जो comment करेंगे कि वो सही होगा कि गलत होगा सही करने के लिए हम यहाँ पे concept बताने के लिए हम यहाँ पे सिफ और सिफ आपको देखना है और comment करना है चलिए name the quantity of electric potential क्या होगा बाभू a scalar quantity होगा है जैसे कि अभी हमने आपको बता है कि जो electric potential होता है या फिर potential difference होता है उस सेम फर्मूला होता है सेम उसका dimension formula होता है सेम quantity होता है तो हम कहेंगे it is a scalar quantity next question की बात करते है what is the dimension formula of electric potential क्या होगा ml square t का power minus 3 a का power minus 1 अभी just हमने निकाला है फिर से आप देख लिजिएगा v is equal to होता है w i q चाया वो electric potential हो चाया वो potential difference हो सबके लिए सेम होता है ml square t का power minus 2 और यह कर लेते हैं 80 और जब इसको combine करते हैं तो यह बन जाता है ml square t का power minus 3 a का power minus 1 इस तरह से हम देख रहे है option a होगा देखिए रटना नहीं है हमारे जितने भी बच्चे हैं वो रटते नहीं है वो concept को समझते हैं इसलिए टॉप करते हैं तो आप भी इस channel पे देख रहे हैं video तो ध्यान से दिखिएगा concept को समझेगा तो रटनी की जूरत नहीं पड़ेगा फिजिक्स रटनी वाला चीज नहीं है सिर्फ और सिर्फ समझने वाला चीज़ समाझे लिजेगा तो जिनकी भार यह आप के लिए हो जाएगा next question की बात करते हैं what is the formula of electric potential due to a point charge बतेगे क्या होगा याद रखिएगा due to a point charge 1 by 4 पाइपसलों नोट qy r होता है ना electric potential का जो फर या अगर नहीं है तो ध्यान दे करके बबू पढ़ाई करिए एक्जाम नजदी का रहा है उस एक्जाम के लिए हम लोगो 100% dedicate हो जाना है मात्र एक महिने में हम लोगो टॉप करना है मात्र एक महिने में पूरा syllabus को complete कर लेना है पूरा syllabus को revision कर लेना यही time है दिन रात एक कर ना उसके बाद आरा हम से खुब सोईएगा एक्जाम के बाद कोई नहीं पूछने वाला है लेकिन अभी आपको मेहनत करना है how many joules in one second one column बाबु क्या होगा how many joules in one column कौन सा अप्शन होगा d दिखिए one electron volt कर रहें कि how many joules in one column दिखिए आप जानते हैं कि w is equal to w is equal to हम d into q करत ना अभी हमारा q जो है one दिया है one ना one column तो one column ये कर लेते हैं और यहाँ पर how many joules का रहा है ठीक है how many joules का रहा है तो w पूछ रहा है तो w is equal to q करेंगे और बबु आ ये one column अभी के जगा पर भी one अगा रखते हैं ना one volt क्या करते हैं one volt रखते हैं तो one column volt हो जाएगा और one column का मतलब होता है one electron क्या होगा one electron volt तो one electron volt का value जो होता है वो हमारा 1.6 into 10 to power minus 19 joule होता है याद रखियेगा कितना होता है one electron volt का value 1.6 into 10 to power minus 19 joule हो जाएगा तो option D जो है वो right answer होगा next question क्या होगा बाबू बताइए next question number what is the relation between electric potential and potential energy कौन साप्शन सही होगा क्या होगा what is the relation between electric potential and potential energy दिखी है जो V is equal to W, Y, Q है यह हमारा right answer होगा क्योंकि हम लोग V is equal to W, Y, Q पड़े है तो W जो है या तो आप work कहिए या तो energy कहिए energy में कोई भी energy का सकते है potential energy भी आप का सकते हैं तो potential energy को हम लोग capital U से denote करते हैं Q जो होता है वो charge होता है so V is equal to W, Y, Q यह हमारा option A हो जाएगा क्या है is any test charge moving in electric field its work done depends on path क्या होगा बाबू दिखी है कोई भी work done होता है वो path पे depend नहीं करता है क्या है is any test charge moving कोई भी test charge को एक जगा से दूसरे जगा place करते हैं तो move करता है तो move करेगा तो क्या electric जो work done होगा वो work done depend करेगा नहीं होगा क्यों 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 work done is equal to होता है V into होता है वोगवा क्यों डावलू is equal to क्या होता है V into Q होता है so work done does not depend on any moving charge यानि कि moving test charge test charge को move करने पर कोई उस पे फर्क नहीं पड़ता है कोई work done उसमें कोई changing नहीं होता है यानि की option होगा V no next question की बात करते हैं what is the nature of equipotential surface of a point charge कौन सा होगा याद रखिए concentrate a sphere होता है what is the nature of equipotential surface of a point charge equipotential surface का मतलब होता है हमाल लेते हैं यह कुई charge है और यह इस तरह से जो एक्यू का मतलब हर जागा जो होते हैं एक ही तरह का potential रखते हैं तो ऐसी potential जो होता है वो concentric a sphere का formation करता है concentric a sphere का मतलब होता है एक कुई charge center में हो गया और उसके around में जो हो गया potential difference हो गया वो equal point में हो गया तो इस तरह से कहेंगे concentric a sphere होगा next question की बात करते हैं question number 15 बताइए option में कौन सा answer होगा बहुता है what is the relation what is relation between electric field intensity and potential gradient कौन सा option होगा d होगा याद रखिएगा e is equal to minus dby r होता है यह जो electric potential gradient होता है वो electric field intensity की equivalent होता है means electric field intensity जब हमारा negative में आ जाएगा यानि की equal to minus dby dr या r की रूप में हो जाएगा तो यह हो जाता है electric potential gradient अगर माल लेते हैं अगर minus अगर नहीं रहेगा तो potential gradient नहीं होगा याद रखिएगा माइनस ही बता रहा है कि electric potential electric field जो है वो electric potential gradient का formation कर गया तो यानि की equal to minus dby r हो जाएगा या dr हो सकता है next question की बात करते है what is the unit of potential gradient क्या होगा बबब क्या होगा d volt per meter देखिए भी का हमारा होता है volt होता है और r का होता है meter यह उपर जाएगा तो बबब वोल्ट पर meter हो जाएगा याद रखिएगा potential gradient का जो formula होगा वो हमारा यह है और इसका जब मात्रक हम निकालेंगे तो वोल्ट पर meter होगा तो formula याद रहेगा तो मात्रक याद हो जाएगा dimensional formula याद हो जाएगा और यह कौन सी quantity यह भी याद रहेगा क्योंकि यह जो है हमारा क्या होगा d होगा देखिए हम लोग यह e is equal to dby dr e is equal to v का v का हम लोग dimension formula अभी हम लोग पढ़े है am l square t का power minus 3 a का power minus 1 यह पढ़े है न और by क्या करते है लेंद का यादि की r का l होता है और इस तरह से यह कट जाएगा तो am l t का power minus 3 a का power minus 1 होता है तो इस तरह से कहेंगे am l t का power minus 3 a का power minus 1 is the dimension formula of potential gradient so option कौन सा होगा बाबू कौन सा है am l t का power minus 3 a का power minus 1 यानि कि d is the right answer इस तरह से कहेंगे d हमारा right answer है कभी भी आप कोई भी dimension formula बनाते हैं उसको आप देख लिजए formula उसके according आप इसको solve करिए तभी आपका right होगा नहीं यह गलत हो जागा तो फिर दिकाथ हो जागा बाबू कि हमारे लिए एक एक नंबर जो है वो बहुत important है एक-एक question जो है हमारे लिए important है इसलिए किसी question को हम लोग easy way में नहीं लेंगे एक-एक question को ध्यान पूरक पढ़ेंगे और उसको करके ही ओमार sheet को color करेंगे क्योंकि आपकी थोड़ी सी लपरवाही आपको मिन से topper बनने से रोग सकता है एक नंबर भी आपको कम आ जागा तो हो सकता है आप बाद में पस्तेज़ेगा थोड़ा से ध्यान देते तो वो बाद में पस्ताने से अच्छा है कि आप अभी से ही मेनत करिए प्रैक्टिस कर करें थे हैं और यह अगुंप फिल इंट सीथे n पहलेते हैं और यह जो अएप चैनल Pizza शते हैं इस डिन सीट राटरक्टट नंशीट यह व्यक्राइट इंडिन सीट पाकेटमिक आपक्क ऑ criançasाची सब में अच्छा सीलय दिख एफैंट सो यह घौल ूभी आर होगा थी जो है potential difference है या electric potential है और आर जो है वह हमारा distance है तो इस तरह से electric field intensity and potential electric potential की बीच में जो relationship होता है is equal to b by r अगर बाबु negative होता है तो वो potential gradient हो जाता है यहीं बच्चे confusion कर जाते हैं सर इसमें और उसमें क्या difference है तो बाबु negative बताता है वो potential gradient होता है यहां पर positive है इसलिए हमारा जो यहां पर electric field intensity जो है वो का सकते हैं कि भी आर हो जाता है भी जो होता है electric potential होता है चलिए next question की बात करते हैं question number 20 देखिए जितने भी बच्चे हमारे इस वीडियो को देख रहे हैं अधिक साथ इस वीडियो को share कर दीजिए ताकि जो भी बच्चे एक्जाम के लिए त्यारी कर रहे हैं उनके पास वीडियो पोच है और वह भी आथी की तरह लाब उठाए और एक्जाम में अच्छा नमर कर ले चलिए next question की बात करते हैं बाबू question number 20 20 में option देखिए कौन सा होगा कि आप comment करके जरूर बताए क्योंकि देखने से कोई में नहीं फायदा नहीं होगा जब तक से सब्कमेंट नहीं करते हैं बोलती हो गलती होगी और गलती होगी तो आप सब्सक्राइब करें से हमें कोई दिकत्ने आप करिए anti 10 क्योंकि future में अगर यह question आ जाएगा तो आप समझ यह कोशन हम online practice कर रहे थे गलत हुआ था अभी इसका answer यह होगा ऐसे होता है वह experience हम लों के साथ हुआ है यह अपना experience आपको बता रहे हैं गलती करते हैं तभी हम लोगों को सिखने को मिलता है the potential of electric dipole varies with distance क्या होता है बबू कौन सा होगा दीकिए the potential of an electric dipole electric dipole के लिए जो होता है वो भीज inversely proportional to 1 by r square होगा लेकिन अगर simply का देगा कि the potential is directly proportional to तो बबू आ हम कह सकते हैं कि V is inversely proportional to 1 by r कर लेते हैं यह simple अगर कहेगा तब लेकिन electric dipole अगर add कर देगा तो उस condition में V is inversely proportional to 1 by r square होगा इस दोनों में थोड़ा सा difference है यह 1 by r square कब होगा जब electric dipole होगा तब अगर electric dipole नहीं होगा तो सिफ V is directly proportional to 1 by r कर लेते हैं next question की बात करते हैं given example of conservation conservative force in nature which produces produce potential बता है यह कौन सा होगा बबू देखिए कर रहा कि given example of conservative force conservative force कौन कौन होते हैं electrostatic force is also conservative force and gravitational force is also a conservative force so we can say that c is the right answer a and a and b na a and b यहाँ पर b कर लेते हैं a and b चुकि a b होगा b b होगा तो c में a and b कर लेते हैं इस तरह से देखिए बच्चे जो होते हैं जो ज़्यादा excited होते हैं जो ज़्यादा over smart होते हैं एक्जाम में question number 22 का अब आव एंसर का हो electric field is non zero at a point what does electric potential be zero at that point अगर किसी भी पॉइंट पर electric field अगर non zero ना तो कर रहा है वार डाज electric potential be zero तो कहेंगे यस तो किस किस में यस होगा कोई बताएंगा electric field intensity on equatorial line हम जानते हैं ना बट इलेक्टिक potential due to electric dipole on equatorial line will be zero यानि की equatorial line पर जो electro potential होता हो जीरो होता है बट electric field intensity equatorial line पर non zero याद रखिएगा तो हमारा यस होगा याद रखिएगा electric potential जो हता है equatorial line पर नॉन जीरो ह्ता है मतलब zero नहीं होता है लेकिन equatorial line पर हमारा इल्क्टिक पोटेंशियल जीरो होता है next question करा what is the cg's unit of electric potential क्या होगा बबु याद रखिएगा state volt और ab volt याद रखिएगा cg's unit of electric potential is a state volt और ab volt होता है उमीद करते हीं कि जो बच्चे हमारे इस वीडियो को देख रहे होंगे अगर आपको थोड़ा सा भी लगए कि नहीं हम इस वीडियो से सीखे हैं तो प्लीज आप इसे share जलूर करिएगा क्योंकि आपका एक share हमारे मनवल को बढ़ाता है हमारे मेहनत को और दोगना करता है कि नहीं हम बच्चों को और इस तरह से वीडियो बनाएं सब्सक्राइब नहीं किये तो सब्सक्राइब जलूर करिएगा चले नेक्स कोशन की बात करते हैं इलेक्टिक पोटेंशिल डिक्रीज और इंक्रीज वेन पासिंग इन डिरेक्शन ऑफ इलेक्टिक फोर्स लाइन बावु क्या होगा याद रखिएगा इलेक्टिक पोटेंशिल डिक्रीज और इंक्रीज वेन इट्स पासिंग इन डिरेक्शन ऑफ इलेक्टिक फोर्स लाइन जैसी इलेक्टिक फोर्स लाइन में हम पासिंग करते हैं इलेक्टिक पोटेंशिल जो होता है वो डिक्रीज होने लगता है याद रखियेगा क्योंकि electric potential is inversely proportional to 1 by r होता है याद रखियेगा next question की बात करते है is it possible that electric potential is 0 at a point but electric field is non-zero at that point याद रखियेगा is it possible that electric potential is 0 at a point but electric field is non-zero at that point अभी बता हैं कि yes it is possible it is possible क्यों करा है कि it is possible that electric potential is 0 electric potential 0 होता है कहां पर electric potential 0 होता है equatorial line पर but electric field is non-zero electric field 0 नहीं होता है वहाँ पर उसका value होता है बात समझ मारा है न electric potential will be 0 on equatorial line but electric field lines never 0 on equatorial line so यह कहेंगे possible है करें is it possible that electric potential 0? yes it is possible because electric potential on equatorial line will be 0 but electric field intensity on equatorial line non-zero 0 so हम कहेंगे B option next question की बात करते हैं बाबू फड़ा फड़ा हम लोग अधिक साधी question का practice करेंगे जैसे कि आपको बता रहे हैं कि इस वीडियो में total जो है हम आपको electric potentials related 40 objective question का concept बता रहे हैं और यह 40 objective question कुछ exam में आया हुआ है और कुछ उमीद है कि यह exam में आ भी सकता है तो यह crash course है A to Z हमारा main है motor कि जो आपका NCRT का book है part 1 and part 2 दोनों का total objective concept के साथ बता है यदि आप हमसे जुड़े रहना चाहते हैं तो इस चैनल को जड़ो subscribe करिएगा next question की बात करने है does two equipotential cuts to each other कभी never cut to each other याद रखिएगा कहेंगे कि no two electric field lines never cut to each other देखिए equipotential surface हम इसको बोलते हैं यह जो है यह हमारा equipotential surface है जो क्या होते हैं इस तरह से बनाते हैं यह equipotential surface होते हैं यह देखिए यह line यह line अलग-अलग line होते हैं उसरे को कभी cut नहीं करते हैं याद रखिएगा next question की बात करते हैं electric potential is a constant in electric field what do you say there about electric field there याद है electric potential constant है जब electric potential constant है मतलब electric field वहाँ पर क्या होगा 0 होगा option A होगा याद रखिएगा यह option होजागा next question की बात करते हैं question number 28 बताई क्या होगा question number 28 question number 28 क्या होगा बात what is the formula electric potential due to electric dipole electric dipole थोड़ा सा इधर होगा what is the formula of electric potential due to electric dipole in axial position when R is greater than L क्या होगा बात क्या होगा बात क्या होगा D होगा याद रखिएगा axial line है न axial line axial line पे टूपी न होता है जी नहीं ठीक है याद रखिएगा what is the formula of electric potential due to electric dipole on axial position तो V is equal to 1 by 4 pi epsilon 0 into PY R square होता है लेकिन अगर equatorial line पे कहेंगा तो क्या होगा 0 होगा equatorial line पे जो होता है electric potential 0 होगा लेकिन axial line पर यह होता है V is equal to 1 by 4 pi epsilon 0 PY R square होता है next question what is the value of electric potential due to electric dipole on equatorial line याद रखिएगा यहाँ पे आगया यह question 0 होता है equatorial line पर 0 होता है but axial line पर यह formula होता है याद रखिएगा concept आपके दिमाग में होनी चाहिए बहुत ही important question है सब याद रखिएगा यह question जीतनी भी आपको बता रहे है सभी important question है आप comment करिए आप comment करके जवाब दीजिए कि कौन से question का answer क्या होगा option क्या होगा पता है next question what is the formula of electric potential due to electric dipole at any point क्या होगा option पता है बच्चे confused हो जाते हैं कि किस तरह से होगा याद रखिएगा c option होगा v is equal to one by four pi epsilon not into p cos theta by r square यहाँ पे cos theta आ जाता है याद रखिएगा at any point electric potential at any point v is equal to one by four pi epsilon not into p cos theta by r square so option c is the right answer next question है what is the formula of potential energy of dipole in external field क्या होगा क्या होगा v याद रखिएगा u is equal to minus p cos theta होता है या फिर कभी-कभी यह पूछेता है u is equal to minus p vector dot e vector u is equal to minus p vector dot e vector भी का सकते हैं अगर vector के form में पूछेगा अगर vector के form में नहीं पूछेगा तो इस तरह से करेंगे u is equal to minus p cos theta उमीद करते हैं कि आप लोग जितने भी बच्चे हमारे इस channel को देख रहे होंगे हमारे इस video को देख रहे होंगे वो थोड़ी सी भी अगर आपको लगी की नहीं इस channel से हमें profit है इस channel से हमें कुछ सीखने को मिल रहा है जलूर subscribe करिएगा और हाँ इस video को अधिक सदिक share करिएगा next question की बात करते हैं अगर की का रहे हैं की वह इस इक्वल टो होता है माइनस पी और कॉस्टीटा होता है क्या होता है कॉस्टी तो क्या होता है तो यह पूरा हमारा क्या होजाएगा जीरो होजाएगा तो option हमारा क्या होजाएगा 0 uphold it next question की बात करते है 32 हो गया 30 30 32 33 ना एगा अरे इधर आगया 33 इक हो गया अच्छा इधर 33 है उदर 34 है वाँ क्या होगा और निक्यूलियस है और रेडियस ऑफ 9 इंटो 10 तो पावर माइनस 15 मीटर आप अटोमिक नंबर 50 विटी डाइक्टिक पोटेंशियल अट सर्फेस इट क्या होगा बबू कौन सा बोल्ट 80 वोल्ट करा निक्यूलियस है जर रेडियस दिया हुआ और दिया है गिस्त देखिए सॉलूशन में हम लोग क्या करते हैं बोर्ट पे देख लीजिये सॉलूशन में सकते पहले गिभन कर लेते हैं देखिए आर दिया हुआ है 9 इंटो 10 तो पावर माइनस 15 मीटर कर अटोमिक नंबर दिया है जेड़ इज इक्वल तो 50 ना वट इस अलेक्टिक पोटे आर पढ़े है ना 1 बाई 4 पाई आपसलो नोट के जगह पर 9 इंटो 10 तो पावर 9 करते हैं Q के जगह पर हम बावू 50 और इंटो 1.6 इंटो 10 तो पावर माइनस 19 कर लेते हैं क्योंकि बावू होता है Q is equal to N E होता है नहीं according to quantization of electric charge Q is equal to N E N means यह number of electron यह 50 कर देते हैं अब रख देते हैं 1.6 इंटो 10 तो पावर माइनस 19 और आर के जगह पर 9 इंटो 10 तो पावर माइनस 15 99 केंसिल यह 15 जाएगा उपर तो positive हो जाएगा यह 59 हो जाएगा 24 नहीं और 24 में से 19 माइनस कर लेते हैं तो यह आपका 16 पावर यह 8 हो जाएगा ना और यह कितना हो बाबू 4 हो जाएगा नहीं पूर जाएगा ना 24 5 कितना हो जाएगा बाबू 5 हो जाएगा यानि कि इसको हम कर लेते हैं क्या 80 इंटो 10 तो पावर 4 देखिए इसमें कोई ओप्सन ऐसा नहीं दिया है एंसर आएगा 80 तो आ रहा है लेकिन इसमें 10 तो पावर 4 भी होना तब यह जा करके सही होगा यह इसमें कोई option नहीं है अगर आप बनाए होंगे तब तो ठीक है नहीं तो याद रखिएगा इस तरह से solve करके ही हम लोग हम करते हैं याद रखिएगा c option में होगा but 10 to power 4 volt इसमें add करना है चले next question की बात करते हैं बाबू बताइए a proton is lit by one volt potential difference what is energy by receive it क्या होगा देखिए हम लोग को w is equal to होता है q into v और q करा क्यों प्रोटन मालेते हैं one proton है ठीक है ना और a slate by one volt one volt करते हैं तो यह हम कर लेते हैं one electron volt के equivalent होगा so option क्या होगा ए होगा तो जो भी बच्चे देख रहे हैं इस वीडियो को याद रखिएगा हम लोग कोई भी numerical होता है बीना solve किये ना इस तरह से हम लोग नहीं करेंगे solve करते हैं तभी हम लोग इसको option क्लिक करेंगे next question आप देखिएगा question number 35 question number 35 देखिए question number 35 बताइए question number 35 का क्या होगा बाबू two column charge bring from one point to another point its work done is 20 joule of fine potential difference between these points क्या होगा बाबू 10 होगा 10 volts क्यों क्योंकि बाबू v is equal to w by q जानते हैं w दिया हुआ है 20 joule दिया है और q दिया है two column ये कट जाएगा 10 volt हो जाएगा so option a is a right answer option a हो जाएगा हमारा इस तरह से next question कर रहा है कि electric field 500 volt per meter and electric potential 3000 volt from a certain distance of a point charge find a certain distance क्या होगा बाबू क्या होगा दिखी है हम लोग ज्यादे दिमाग नहीं लगाएंगे हम लोग जानते है भी is equal to e पढ़े हम लोग e is equal to b by r पढ़े है नहीं आर अगर निकालना होगा तो b by e कर लेते हैं और b के जगा पर कितना दिया बाबू electric field दिया है potential दिया है 3000 by 500 ये काटते हैं 5 6000 तो ये 6 meter हो जाएगा option a 36 का option a होगा याद रखिएगा बाबू 6 meter होगा चलिया next question की बात करते हैं बाबू question number देखिए question number 37 की बात करते हैं देखिए a positive test charge is moved from lower potential point to higher potential point what will be potential energy of test charge क्या होगा बाबू क्या होगा देखिए कारा positive test charge is moved from lower से higher जा रहा है जब lower lower से higher जाएगा तो उसका potential energy हमेशा क्या होगा increase करेगा so b option हो जाएगा next question की बात करते हैं every corner of equilateral triangle of side 10 cm is 10 micro coulomb charge fine potential energy of the system क्या होगा बाबू देखिए भी is equal to होता है one by four pi epsilon not into qy r हम जानते हैं ना करा every corner of equilateral triangle यह equilateral triangle है और हर corner पे दिया है कितना यह 10 cm दिया है और दिया है 10 micro coulomb दिया है ना 10 micro coulomb दिया है यह 10 micro coulomb दिया है तो हम इसका value चुकि 3 हैं तो 3 कर लेते हैं 1 by four five का value रखते हैं 9 into 10 to power 9 कर लेते हैं q के जगा पर हम कर लेते हैं 10 into 10 to power minus 6 कर लेते हैं और आर के जगा पर 10 into 10 to power minus 2 कर लेते हैं ना चुकि सिंटी मीटर में है तो मीटर में कर लेते हैं अब 930 ये दिखिए 27 और बाबु ये दिखिए कितना हो जाएगा ये उपर जाएगा तो 8 हो जाएगा नहीं ये कट जाएगा ये 27 खाली हो रहा है जी 27 जूल ये दिया हुआ है option A हमारा right answer हो जाएगा याद रखिएगा इस तरह से हमनों question को solve करते हैं 27 जूल हो जाएगा next question की बात करते हैं 39 39 दिखिए कौन सा question option होगा if similar electric is present in the direction of x-axis then equipotential will be अगर x-axis में होगा तो हमेशा ये y-z plane में होगा याद रखिएगा किस में होगा in direction of y-z plane तो option हमारा B हो जाएगा next और last question हम बात करने जा रहे हैं क्या होगा electric dipole moment P vector is established in electric field E vector then its potential energy will be क्या होगा बबु याद रखिएगा ये P vector dot E vector होता है क्योंकि हम पढ़े हुए है potential energy is equal to minus P cos theta भी आपको बताया हुए है ये भी होता है और ये भी ये vector के भाव में है dot product के रूप में और ये इस तरह से हैं तो उम्मीद करते हैं कि वीडियो में जो भी question बताया होंगे आपके exam के लिए बहुत important होगा तो यदि ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो का like share comment जड़ू करिए और नए viewer है तो इस channel को जड़ू subscribe करिए फिर हम लोग मिलते हैं नए topic साथ तब तक की लिए धन्यवाद